नमस्कार मंडळी, कशा आहात बेटा? मजेत ना? स्वस्थ राहा, मस्त राहा आणि सगळ्यात महत्वाचं बेटा अभ्यास करत राहा, ते पण pw सोबत. तुम्हा सगळ्या लोकांचं स्वागत करत आहे India's biggest online as well as offline learning platform, that is PhysicsWallah. आणि मी आहे तुमचा फिजिक्स टीचर अनिकेत सर आणि आज आपण या लेक्चरमध्ये पाहणार आहोत electromagnetic waves and communication system. हे याचं सेकंड लेक्चर आहे बेटा. फर्स्ट लेक्चरमध्ये आपण इलेक्ट्रोमॅग्नेटिक वेव्हचा पार्ट कव्हर केलेला आहे. आता या लेक्चरमध्ये आज आपण काय पाहणार आहेत तर communication system. अगेन प्रिव्हियस लेक्चरमध्ये जसं मी सांगितलं होतं की हा चॅप्टर कुठल्याही कॉम्पिटेटिव्ह एक्झामला महत्त्वाचा नाहीये. हा चॅप्टर फक्त आणि फक्त तुमच्या कॉलेजच्या किंवा स्कूलच्या एक्झामसाठी इम्पॉर्टंट असेल. ओके, सो ये चीजें हमने लास्ट लेक्चर में कवर कर ली थी, that is electromagnetic waves, Maxwell का इक्वेशन क्या था, then what are the sources of the electromagnetic waves, how we are going to generate the electromagnetic waves, then characteristics of electromagnetic waves, दस बारह अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स हमने पढ़ लिए थे, उसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस भी करने की हमने कोशिश की थी। और लास्ट में हमने देखा था बेटा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, जहां पे हम electromagnetic waves को अलग अलग टुकड़ों में बांट सकते हैं depending on the wavelength and the frequency. Gamma rays था बेटा अपने पास, एक्स रेज था, यूवी था, विजिबल रीजन था, uh, उसके बाद रेडियो वेव्स थे। तो ये सारी चीजें हमने प्रीवियस लेक्चर में कवर कर ली थी। आज इस लेक्चर में हम क्या कवर करने वाले हैं, तो ये सारी चीजें communication system के साथ रिलेटेड है। So propagation of electromagnetic waves, तो ground wave propagation, space wave propagation, sky wave propagation. तो हमें यहाँ पे इसका फ्रीक्वेंसी रेंज याद रखना है। फ्रीक्वेंसी रेंज कौन से रेंज में हम कौन सा electromagnetic waves प्रोपोगेट कर सकते हैं, किस मेथड से। उसके बाद हम देखेंगे बेटा communication system और elements of the communication system, जिसका एक ब्लॉक डायग्राम, सिंपल वाला ब्लॉक डायग्राम, और उसके साथ जो डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट है उनके हम सिर्फ और सिर्फ डेफिनेशन को समझने की कोशिश करेंगे। अगेन ये सेशन भी पूरा का पूरा थ्योरेटिकल सेशन रहेगा, सिर्फ यहाँ पे एक पार्ट रहेगा जहां पे हाइट ऑफ द एंटीना, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं in case of a ground wave communication. तो देखो बेटा, प्रोपोगेशन ऑफ electromagnetic waves, अगर आप लोगों ने पुराने वाले टीवीज देखे, ठीक है, जो बड़ा वाला डब्बा होता था, तो देखना उसके लिए हम एंटीना यूज करते थे और सिग्नल की स्ट्रेंथ पकड़ने के लिए हम छत पे जाके उस एंटीना को घुमाते थे। तो वो एंटीना क्या करता है बेटा, तो वो एंटीना ट्रांसमीटर भी है और रिसीवर भी है। वो एंटीना क्या है बेटा, ट्रांसमीटर भी है और रिसीवर भी है। तो वो एंटीना क्या करता है, वहां से सिग्नल को ट्रांसमिट करता है। ट्रांसमिट करने के बाद वो जो सिग्नल है, that signal will go in the form of electromagnetic waves.
ठीक है, अगर हम यहाँ पे ग्राउंड वेव या फिर हाँ ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन को समझने की कोशिश करें तो अलॉन्ग द ग्राउंड वो सिग्नल आगे बढ़ने की कोशिश करता है। लेकिन यहाँ पे एक चीज होता है बेटा, जैसे जैसे सिग्नल आगे जाता है in the form of electromagnetic waves तो वो खुद की एनर्जी लूज करने लगता है। आगे जो भी दूसरा एंटीना है जहाँ पे रिसीवर और ट्रांसमीटर है, जहाँ पे सिग्नल जाएगा, सिग्नल जाने के बाद वहाँ से फिर मुझे आगे सिग्नल मिलने वाला है। तो अब क्या होता है, during the propagation of the electromagnetic waves मेरे वेव्स की एनर्जी जो है वो मेरे एनर्जी घटने लगती है। अब ये जो एनर्जी है वो किसके वजह से घटती है, तो इसके लिए बेटा अपना अर्थ का एटमॉस्फेयर जो है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो अर्थ के एटमॉस्फेयर के अलग अलग लेयर। ट्रोपोस्फियर होता है जो कि अराउंड 20 किलोमीटर होता है from the surface of the earth. उसके बाद स्ट्रेटोस्फियर है, मीजोस्फियर है, थर्मोस्फियर और एक्सोस्फियर है बेटा। तो यहाँ पे भी वो सिग्नल जो है मेरी स्ट्रेंथ उसकी कम होने लगती है, उसकी एनर्जी यहाँ पे घटने लगती है। समझ में आ रहा है ये चीज? तो ये होता है during the propagation of wave. तो प्रोपोगेशन ऑफ वेव हम तीन तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हो ट्रांसमिटिंग एंटीना है, यहाँ पे रिसीविंग एंटीना है बेटा। तो तीन तरीके के हम प्रोपोगेशन देख सकते हैं। ग्राउंड वेव, अगर मेरा transmitting antenna near to the surface of earth हो तो वेव मेरी कुछ along the surface of earth चली जाएगी, तो उसे कहा जाएगा बेटा ग्राउंड वेव प्रोपोगेशन। उसके बाद रहेगा बेटा अपने पास space wave propagation and sky wave propagation. तो स्पेस वेव में देखा जाए तो ये अपना जो ये होता है कम्युनिकेशन सैटेलाइट होता है, जहाँ पे सिग्नल जाएगा वहाँ से ये वापस आएगा। और तीसरा रहेगा बेटा स्काई वेव प्रोपोगेशन, जहाँ पे हम अर्थ के एटमॉस्फेयर का यूज करते हैं, आयनोस्फीयर से मेरा सिग्नल रिफ्लेक्ट होता है, उसका यूज हम रिसीव और ट्रांसमिट करने के लिए करते हैं। यही सारी चीजें हम आज इस सेशन में पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो ग्राउंड या फिर सरफेस वेव प्रोपोगेशन में क्या होता है बेटा, तो मेरे पास ट्रांसमिटिंग एंटीना होता है, ओके, जहाँ से मेरे electromagnetic waves निकलते हैं। और ये जो एंटीना रहेगा, अब देखना एंटीना की हाइट अगर सरफेस से देखा जाए तो मुझे बहुत बड़े बड़े टावर्स दिखाई देते हैं, लेकिन actually compare to the earth size देखा जाए तो वो उनके सामने उनकी हाइट निग्लिजिबल है, ठीक। तो ये जो एंटीना होते हैं near the surface of the earth होते हैं, जहाँ से electromagnetic waves निकलते हैं, ये आगे बढ़ते हैं जहाँ पे रिसीवर होता है, रिसीवर इसको कैच करने की कोशिश करते हो, और इसी को कहा जाता है बेटा ग्राउंड वेव या फिर सरफेस वेव प्रोपोगेशन। अब क्या होता है, जब ये ग्राउंड वेव्स या फिर electromagnetic wave along the ground चलते हैं तो ये ग्राउंड में करंट इंड्यूस करते हैं, ओके। ये ग्राउंड में क्या करते हैं बेटा, करंट इंड्यूस करते हैं, जिसके वजह से इनका स्ट्रेंथ जो है आगे बढ़ते समय कम होने लगता है। इनका जो स्ट्रेंथ है ना आगे बढ़ते समय कम होने लगता है। तो यही रीजन है जहां पे हम सिग्नल को ज्यादा दूरी तक ट्रांसमिट नहीं कर सकते। ये एक चीज। दूसरी चीज, अगर एंटीना के बीच में बहुत बड़े बड़े बिल्डिंग्स या फिर टावर, दूसरे अलग अलग टावर है, कमर्शियल टावर है, जिसकी वजह से सिग्नल मेरा वहां पे अटक सकता है और यह और मेरा यहाँ पे अच्छी तरह से ट्रांसमिशन नहीं हो सकता सिग्नल का। तो ये जो मेथड यूज किया जाता है, ये मेथड शॉर्ट रेंज के लिए यूज किया जाता है। ओके, लॉन्ग रेंज के लिए यूज नहीं किया जाएगा क्योंकि ये एनर्जी लूज करने वाला है। और इसमें जो फ्रीक्वेंसी यूज की जाती है, this frequency is less than two mega hertz frequency होती है। ओके, समझ में आ रहा है? And this is suitable for the local broadcasting only. अब लोकल ब्रॉडकास्टिंग मतलब एफएम, एफएम जो है या फिर रेडियो, लोकल रेडियो जो होता है अपना वन जीरो जीरो वाला जो चैनल होता है, उसी के लिए इसको यूज किया जाता है। Okay, so this is regarding the ground wave. अब देखना ग्राउंड वेव में, ठीक है, चलो उससे पहले हम यहाँ पे स्पेस वेव को भी समझने की कोशिश करते हैं। अब स्पेस वेव प्रोपोगेशन में क्या करते हैं, तो ट्रांसमिटिंग एंटीना से वेव्स निकलते हैं, ठीक है, directly along the straight line और after reflection from the ground और फ्रॉम द सैटेलाइट। ठीक है, यहाँ पे क्या करने वाले हैं बेटा, स्पेस वेव में हम एंटीना से रेज निकालेंगे, वो रेज वेव्स निकलेंगे, आगे जाएंगे, मेरे पास जो मेरा कम्युनिकेशन सैटेलाइट है वहां पे वो सैटेलाइट सिग्नल को कैच करेगा, सिग्नल को कैच करने के बाद बेटा वो आगे ट्रांसमिट करेगा। तो इसी को कहा जाता है बेटा स्पेस वेव प्रोपोगेशन। अब रेडियो वेव जो है, रेडियो वेव्स मेरा आइनोस्फीयर से यहाँ पे, सॉरी ट्रोपोस्फीयर से रिफ्लेक्ट होता है। एक चीज याद रखना, ट्रोपोस्फीयर से, और इसी को ट्रोपोस्फेरिक वेव भी कहा जाता है। इसमें रेंज देखा जाए तो 30 मेगा हर्ट्ज के आसपास हम यूज करते हैं। ओके, और ये भी देखना, इनका भी स्ट्रेंथ आगे जाके मेरा क्या होता है, कम होता है, और इनके पास जो है डेविएशन, डेविएशन होता है, और इनका रेंज देखा जाए तो 1000 किलोमीटर तक हम इनको यूज कर सकते हैं। ये जो स्पेस वेव प्रोपोगेशन है 1000 किलोमीटर तक यूज कर सकते हैं। ठीक, अब यहाँ पे एक सिंपल सा डेफिनेशन आता है बेटा, रेंज। रेंज क्या है? Range in case of ground wave propagation रहेगा या फिर स्पेस वेव प्रोपोगेशन रहेगा। It is the straight line distance, it is the straight line distance from the point of transmission to the point on earth where the wave will hit. Okay, range क्या होता है बेटा? ये स्ट्रेट लाइन डिस्टेंस होता है, कहां से? ट्रांसमिशन से। तो ये यहां पे देख सकते हो, ये अर्थ का सरफेस है, यहां पे हमने एक एंटीना लगा दिया है जो कि वेव्स को ट्रांसमिट करेगा। ये वेव मेरा निकलेगा, ये वेव निकलेगा और एक जगह ऐसी आएगी जो जाके सरफेस के साथ टकराएगा, उसे कहा जाता है बेटा रेंज। ये क्या होता है मेरा? रेंज होता है। अब ये रेंज का कैलकुलेशन हम कर सकते हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो राइट एंगल ट्रायंगल है, तो पाइथागोरस यूज कर सकता हूँ। A dash O square is equal to A dash B square, रेंज, ठीक है, रेंज हम आर से इंडिकेट करने वाले, A dash B square plus ये रहेगा बेटा ओ बी स्क्वायर। तो ए डैश ओ स्क्वायर जो है उसको हम लिख सकते हैं बेटा A dash A plus O A square A dash B square plus O B dash. Now what is A A dash? This is the height of the tower. What is OA? This is the radius of the earth. A dash B क्या है बेटा? तो ये रेंज है। What is OB dash? तो ये radius of the earth, sorry OB क्या है? तो रेडियस ऑफ अर्थ है। हम इसे एक्सपांड कर सकते हैं h square plus two H R plus R square, okay, is equal to D square plus R square. तो यहाँ पे देखना ये R square R square cancel हो जाएगा, मुझे यहाँ पे मिल जाएगा D square is equal to H square plus two H R. Practically देखा जाए ना, टावर की हाइट कितनी होती है बेटा? 100 फीट, 200 फीट, 300 फीट, चलो मान के चलते हैं हम। आ, आ, मैं यहाँ पे ये भी मान के चलता हूँ कि माउंट एवरेस्ट जितना हमने टावर बना दिया, तो लगभग 7-8 किलोमीटर का टावर बना दिया। लेकिन कंपैरिजन टू अर्थ, जैसे हमने ग्रेविटेशन में किया था, कंपैरिजन टू अर्थ ये जो हाइट है, ये जो हाइट है ना, ये हाइट आर से बहुत कम है, ये हाइट आर से बहुत कम है, तो मतलब ये एच स्क्वायर जो है ना, ये H square nearly equal to zero हो जाएगा और मुझे ये इक्वेशन मिल जाएगा, ये इक्वेशन मिल जाएगा बेटा two H R, that is range मुझे मिल जाएगा under root of two H R. Range कितना मिल जाएगा बेटा? Under root of two H R, ठीक है। सिमिलरली अब देखना ये मिनिमम रेंज है, ये क्या है? मिनिमम रेंज है। अगर मुझे टोटल रेंज निकालना है तो फिर से डी डैश की भी वैल्यू मिल जाएगी, D dash is equal to under root of, ये क्या आ जाएगा बेटा, तो ये भी आ जाएगा टू एच डैश, ये कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा बेटा टू एच डैश आर, ये कितना आ जाएगा टू एच डैश आर। यही चीज मैं इस ट्रायंगल के साथ भी कर सकता हूं। आफ्टर हिटिंग द ग्राउंड, ये हिट करने के बाद आगे जा रहा है, आगे जो रिसीवर है, रिसीवर का भी हाइट मेरे पास एच डैश है बेटा, ओके। तो ये यहाँ पे जाने के बाद, हिट करने के बाद मुझे एक और रेंज मिलेगा, समझ में आ रहा है। तो टोटल रेंज जो है अपने पास, टोटल रेंज का अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो टोटल रेंज मुझे d प्लस डी डैश के तौर पे मिल जाएगा, that is under root of two H R plus under root of two H dash R, under root of two H dash R. तो कुछ इस हिसाब से हमें यहाँ पे रेंज मिलता है। रेंज का क्या है बेटा, फिर से डेफिनेशन देखना, स्ट्रेट लाइन डिस्टेंस है ये, कहां से? ट्रांसमिशन एंटीना से, जहां से वेव्स निकलेंगी और जमीन के ऊपर जाके टकराने वाली। ये जो स्ट्रेट लाइन डिस्टेंस है ना, इस डिस्टेंस को कहा जाता है बेटा रेंज। अब ये हम क्यों कैलकुलेट करते हैं, क्योंकि अर्थ का जो सरफेस है वो हमें तो दिखाई देता है कि स्ट्रेट है, लेकिन एक्चुअल में देखा जाए तो वो कर्व्ड सरफेस है। अगर मैं यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ से अगर सिग्नल में ट्रांसमिट कर रहा हूँ तो आगे जाके ये कहीं ना कहीं जमीन पे टकराने वाला है, तो ये इसका मैक्सिमम रेंज होता है। और रेंज के हिसाब से हम ग्राउंड वेव, स्पेस वेव और स्काई वेव प्रोपोगेशन को इस्तेमाल करते हैं या फिर यूज करने की कोशिश करते हैं। तो अब हम इसका एक सिंपल न्यूमेरिकल करेंगे बेटा। Radar has a power of 10 kilowatt and is operating at a frequency of 20 gigahertz. It is located at the top of the hill of height 500 meter. Calculate the maximum distance up to which it can detect the object located on the surface of the earth. तो बेटा इस क्वेश्चन में मुझे यहाँ पे रेंज ही पूछा गया है और वो रेंज रहेगा two under root of two H R. एक रडार है बेटा, मैक्सिमम डिस्टेंस वो कितना डिटेक्ट कर सकता है ये पूछा है, तो ये, आ, तो ये रेंज रहेगा इसका, हाइट दिया गया है 500 और ये रहेगा मेरे पास 6.5 point five into ten to the power six radius of earth. ये बन जाएगा बेटा 1000, ये आ जाएगा 6.4 point four into ten to the power six, तो टोटल बन जाएगा बेटा ये 6.4 point four into ten to the power nine. इसको हम रीअरेंज कर लेते हैं, ये हो जाएगा बेटा 64 four into ten to the power eight. तो मैं स्क्वायर रूट निकाल सकता हूँ, आंसर मुझे मिल जाएगा बेटा 8 into ten to the power four. That means मैं इसको लिख सकता हूँ 80 किलोमीटर। तो मतलब ये जो रडार है ना बेटा, तो ये 80 किलोमीटर तक मैक्सिमम डिस्टेंस को कवर कर सकता है या फिर इसको वो अच्छी तरह से कैप्चर कर सकता है। सिंपल वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट अब देखना, the height of the transmitting antenna is 68 metre and the receiving antenna which is at the top of the tower of height 34 metre. ठीक है, तो एक्चुअल में देखा जाए तो ये मुझे h की वैल्यू दी गई है 68 मीटर, यहाँ पे दिया गया है बेटा h dash which is equal to 34 metre, which is equal to 34 metre. ये एंटीना के टॉप से ऊपर वाला डिस्टेंस होता है। ठीक है, calculate the maximum distance between them for the satisfactory transmission of line, sorry transmission in line of sight mode. तो मुझे मैक्सिमम टोटल रेंज पूछा गया है। Total range, total range is equal to D plus D dash. तो ये मुझे मिल जाएगा बेटा under root of two H R plus under root of two H dash R. तो हम यहाँ पे देख सकते हो वैल्यूज रख सकते हैं, two into H sixty eight, R रहेगा बेटा six point four into ten to the power six plus two into thirty four into six point four into ten to the power six. तो देखो बेटा यहाँ पे टू, थर्टी फोर, सिक्स पॉइंट फोर ये सारी चीजें मैं कॉमन निकाल सकता हूँ। कैलकुलेशन समझना ये अब ये जरूरी है।
ब्रैकेट में यहाँ पे कितना रहेगा, तो ब्रैकेट में रहेगा बेटा ये रूट टू और यहाँ पे रहेगा प्लस वन, ये रूट टू और ये प्लस वन, तो ये कितना बनेगा, तो ये बनेगा बेटा sixty eight into six point four into ten to the power six, और ये आ जाएगा one point four one four plus one. ठीक है, अब इसको सॉल्व करने के लिए एक तो मुझे लॉग टेबल यूज करना पड़ेगा या फिर कैलकुलेटर, या फिर मैं इसे अप्रोक्सीमेट कैलकुलेट कर सकता हूँ। 68 नथिंग बट 64, ये 64 है, ये ten to the power five हो जाएगा। ओके, तो ten to the power five approximate calculation देखना, ये शायद आपके होश उड़ा दे आप, क्योंकि ये समझ में नहीं आएगा। मैं 68 को 64 ही ले रहा हूँ, ये भी 64 ले रहा हूँ, मतलब स्क्वायर रूट से बाहर आएगा 64। आगे कितना रहेगा बेटा, रूट ऑफ 10 और ten to the power two, root of 10 मतलब पाई होता है, और ये आगे कितना है बेटा, तो वो है 2.414। तो कुछ इस तरह से मुझे आंसर मिलेगा। तो अगर मैं इसको कैलकुलेटर पे करने की कोशिश करूं, do not try this at your home, आप लोगों पे, सॉरी, आप लोगों को यहाँ पे लॉग टेबल यूज करना पड़ेगा। राइट नाउ मेरे पास लॉग टेबल है नहीं, लेकिन जितना हो सके मैंने अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन कर दिया है। तो यही कैलकुलेशन आगे बढ़ाने की मैं कोशिश करता हूं। तो मुझे यहाँ पे मिल जाएगा answer four thirty sixty four pi into two point four one four, sorry two point four one four, तो ये लगभग four eighty five point three six into ten to the power two, तो रेंज लगभग हो जाएगा 48.53 किलोमीटर। ओके, तो देखो बेटा, अगर ये लगभग आंसर आन, लेके आना है आप लोगों को तो कैलकुलेशन खुद से करना पड़ेगा। हाँ, मैं टीचर हूँ, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर कैलकुलेशन करके दिखाओ। अगर सर ही कैलकुलेशन करके दिखाएंगे तो बेटा आप लोग क्या करोगे, सिर्फ देखोगे। कैलकुलेशन एक ऐसी चीज है बेटा, जब तक आप खुद से नहीं करोगे तब तक आप लोगों को वो उसमें कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। तो मेरा आप लोगों को एक सिंपल सा सजेशन है और एक सिंपल सा रिक्वेस्ट है बेटा कि कैलकुलेशन खुद से करो, एक बार करो, दो बार करो, तीन बार करो, आंसर आपका 100% आएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते, तो ये तो था अपना space wave and ground wave propagation के बारे में। अब हम थोड़ा सा बात करते हैं स्काई वेव प्रोपोगेशन। देखो बेटा, ये रिफ्लेक्शन होगा आइनोस्फीयर से, जब ये रिफ्लेक्शन होता है आइनोस्फीयर से, आइनोस्फीयर से जब ये रिफ्लेक्शन होता है तब उसे कहा जाता है स्काई वेव प्रोपोगेशन। ठीक, हम यहाँ पे कोई एक्सटर्नल एजेंट नहीं यूज कर रहे। Sky wave includes waves of frequency between 3 megahertz to 30 megahertz. तो आप लोगों को याद रखना, यहाँ पे मल्टीपल टाइम्स रिफ्लेक्शन होता है। ओके, और ये बहुत ज्यादा डिस्टेंस पे हम ट्रांसमिट कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक सिंपल सा डेफिनेशन है जो आपके एग्जाम में आ सकता है। Critical frequency, it is the maximum value of the frequency of radio waves which can be reflected back to the earth from the ionosphere. Ionosphere से जो फ्रीक्वेंसी रिफ्लेक्ट होके आने वाली है मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी, उसको कहा जाता है बेटा क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी। ये क्या होता है मेरा क्रिटिकल फ्रीक्वेंसी का सिंपल डेफिनेशन है। आप लोगों को ये चीज याद रखनी है यहाँ पे। नेक्स्ट, स्किप डिस्टेंस और स्किप जोन, ये क्या होता है बेटा? तो it is the shortest distance from a transmitter measured along the surface of earth at which sky wave of fixed frequency will be returned to the earth so that no sky waves can be received within the skip distance. तो देखो बेटा, अगर ये समझ में आया तो इसे रख लो, अगर ये समझ में नहीं आया तो आप ये डायरेक्टली स्किप कर सकते हो, ज्यादा ये इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे है नहीं। टू बी ऑनेस्ट मैं फिर से बोल रहा हूँ, इस चैप्टर का कोई मायने नहीं रखता किसी भी competitive exam point of view से। अगर आप आगे जाके इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर या फिर टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियर बनने की कोशिश करोगे ना, तो ये आप लोगों के लिए अलग सब्जेक्ट ही रहेगा। Telecommunication system part one, part two, part three इस तरह से चलता है। वहां पे आप लोग ये बहुत ज्यादा डिटेल में सीखोगे। अगर आप लोगों को इस वीडियो में ये समझ में नहीं आ रहा है तो बेटा यस you can skip. आप लोग देख सकते हो अभी तक हमने 50 प्लस लेक्चर्स लिए हैं जहां पे मैंने कभी बोला नहीं कि आप लोगों को स्किप करना है, लेकिन इस पर्टिकुलर चैप्टर में मैं बोल सकता हूं कि ये आप लोग स्किप कर सकते हो अगर नहीं समझ में आ रहा हो। तो देखना ये सिंपल ब्लॉक डायग्राम है communication system की। तो communication system क्या है बेटा, आपने फोन लगाया, आपका दोस्त वहां से फोन पे बात कर रहा है। तो अब इसके बीच में जो सारी चीजें होती है ना, जो सारे इंस्ट्रूमेंट यूज किए जाते हैं, उसको कहा जाता है communication system. तो सबसे पहले क्या मेरे पास होना चाहिए, तो सबसे पहले सोर्स होना चाहिए। मेरे पास क्या होना चाहिए बेटा, सबसे पहले इंफॉर्मेशन सोर्स होना चाहिए जिसको हम मैसेज सिग्नल के तौर पे आगे भेज सकते हैं। अब ये सिग्नल जाएगा किसके पास, ट्रांसमीटर की तरफ। ये सिग्नल जाएगा किसके पास बेटा, ट्रांसमीटर की तरफ। अब ये ट्रांसमीटर क्या करेगा, इसको ट्रांसमिट करेगा, मतलब मुझे यहाँ पे ट्रांसमिटेड सिग्नल मिलेगा। अब ये सिग्नल देखा जाए तो एक पर्टिकुलर चैनल पे भेजा जाता है। अब ये चैनल क्या होता है, तो देखना आप लोगों ने कभी-कभी ये जो आपका फोन नंबर है ना, एक चैनल ही है। आपका जो फोन नंबर होता है ना, एक चैनल ही है। आप लोगों ने देखा होगा कई कई बार क्या होता है, क्रॉस कनेक्शन लग जाता है, तो आप लोगों को क्या करना पड़ता है, कट करना पड़ता है फोन को। तो मतलब जिस चैनल पे सिग्नल जाना चाहिए था उस चैनल पे वो सिग्नल गया नहीं है। जिस चैनल पे सिग्नल जाना चाहिए था ना बेटा, उस चैनल पे सिग्नल गया नहीं है, दूसरे चैनल पे गया है, इसकी वजह से फोन में क्रॉस कनेक्शन हुआ है। तो सिंपल टर्म्स में बताओ, आपका फोन नंबर जो है वही आपका चैनल है, वही क्या है बेटा, वो चैनल रहेगा। एक चीज याद रखना। तो चैनल क्या करता है, ट्रांसमिटेड सिग्नल को लेता है, ये आगे भेजता है रिसीवर के पास, और रिसीवर क्या करता है, बाद में फिर से उसे उसी ओरिजिनल मैसेज में कन्वर्ट करके यूजर को देता है, उसी ओरिजिनल मैसेज में कन्वर्ट करके यूजर को देता है। बीच बीच में यहाँ पे नॉइज भी आता है। ये क्या होता है बेटा, ये नॉइज होता है, नॉइज सिग्नल होता है। आ, ये अनवांटेड सिग्नल होते हैं जिसकी वजह से हमें क्लियरली सुनाई नहीं देता, ठीक है। नॉइज को हम पूरी तरह से एलिमिनेट नहीं कर सकते, ये रहेगा मतलब रहेगा, ठीक। इसीलिए हम यहाँ पे एक अलग ब्लॉक यूज कर रहे हैं जो कि नॉइज के तौर पे इसे हम यहाँ पे रखेंगे। तो देखो बेटा, सिग्नल, सिग्नल क्या है, यही जो इंफॉर्मेशन सोर्स जो इलेक्ट्रिकल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। अभी देखो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं, मतलब ये साउंड वेव्स है। तो क्या करता है, आ, फोन का जो अपना माइक होता है ना, इस साउंड वेव्स को एक पर्टिकुलर सिग्नल में कन्वर्ट करता है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में। ये क्या करता है बेटा, पर्टिकुलर इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करता है, ठीक है। The information converted into electrical form which is suitable for the transmission, which is suitable for the transmission. तो देखो बेटा, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, यहाँ पे भी माइक है, ठीक, मान लेना कि ये फोन का माइक है, मैं यहाँ पे वेव जनरेट कर रहा हूँ, ये इस वेव्स को क्या करता है, अंदर वाला डिवाइस उसको कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल सिग्नल में, ठीक। एनालॉग रहे डिजिटल रहे वो अलग चीज है, ठीक। तो आप लोग देख सकते हैं analogue signal and digital signal. Analogue signal मतलब क्या होता है, अगर वो कुछ इस तरह से वेव फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा है तो ये एनालॉग सिग्नल है। और डिजिटल सिग्नल में क्या होता है बेटा, अगर वो इसके पल्सेस जनरेट कर रहा है, अगर वो इसके पल्सेस मतलब 1010 इस तरह से उसको जनरेट कर रहा है, तो मोस्टली तो हम उसे डिजिटल सिग्नल में ही कन्वर्ट करते हैं। एनालॉग में अभी नहीं हो रहा, ये मोस्टली डिजिटल का जमाना है, तो ये पूरा का पूरा डिजिटल सिग्नल में ही कन्वर्ट करते हैं। अब डिजिटल सिग्नल क्या होता है, तो 1010 हाई लो यस नो, इस हिसाब से ये पूरा का पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन सिग्नल में कन्वर्ट करता है, ठीक है। अब ये सिग्नल जाता है ट्रांसमीटर की तरफ, ठीक। अब ये ट्रांसमीटर करता क्या है, इस सिग्नल को Transmitter converts the signal produced by the source information into form of a suitable for transmission through the channel. Transmitter का काम क्या है, ये जो सिग्नल उसके पास आ रहा है ना, उसको अब वो सुटेबल फॉर्म में खुद कन्वर्ट करेगा जिसका यूज करके उसे ट्रांसमिट करना करना है उसे, ठीक है। तो ट्रांसमीटर क्या होता है, ये एक ऐसा डिवाइस होता है जो यूजर की तरफ से आने वाला जो सोर्स है, जो सोर्स सिग्नल है, उसको सुटेबल फॉर्म ऑफ सिग्नल में कन्वर्ट करके आगे भेजने की जिम्मेदारी होती है मेरे ट्रांसमीटर के पास। नेक्स्ट आगे होता है बेटा ट्रांसड्यूसर। ट्रांसड्यूसर क्या है, तो ट्रांसड्यूसर देखना, ये जो फिजिकल सिग्नल है, फिजिकल क्वांटिटीज को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करता है, फिजिकल क्वांटिटीज को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करता है, ठीक है। सिंपल टर्म्स में देखा जाए तो इलेक्ट्रिकल सिग्नल, बेटा आगे जाके आप ये अलग से इसके दो चार चैप्टर सीखोगे, इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट डिवाइसेस में ये ट्रांसड्यूसर सिखाया जाता है। अभी मैंने क्या बोला, फिजिकल क्वांटिटीज कौन से कौन से, प्रेशर, मैंने प्रेशर पैर रख दिया, जैसे मैंने पैर रख दिया बल्ब चला, ठीक है, मतलब उस डिवाइस ने क्या किया बेटा, इस प्रेशर को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर दिया। सिमिलरली मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं, मतलब ये जो साउंड वेव्स है, ओके, ये जो लॉन्जिट्यूडनल वेव है, एक टाइप का एक वो फिजिकल क्वांटिटी है जिसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर रहा है, ऐसे डिवाइस को कहा जाता है बेटा ट्रांसड्यूसर, ठीक। ट्रांसड्यूसर का यूज किया जाता है, अ, सिग्नल को कन्वर्ट करने के लिए। नेक्स्ट रिसीवर। रिसीवर क्या है बेटा, तो ये मैसेज को रिसीव करता है, जो भी जिस चैनल से भी ये सिग्नल आ रहा है उसको रिसीव करने की जिम्मेदारी इस रिसीवर के पास होती है, ठीक। उसको वो रिकंस्ट्रक्ट करता है रिकॉग्नाइजेबल फॉर्म में। मतलब मैं यहाँ से फोन पे बात कर रहा हूँ, देखो ये बहुत, ये स्पीड ऑफ लाइट, इनका जो स्पीड होता है ना, electromagnetic waves का स्पीड होता है स्पीड ऑफ लाइट। मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ, बोलने के लिए भी एक दो सेकंड लग रहे हैं, लेकिन बेटा ये सिग्नल इतना जल्दी कन्वर्ट होता है, इसीलिए हम फोन पे, मैं जहाँ पे इंस्टेंटली बात कर रहा हूँ ना, आप लोग इंस्टेंटली वहां पे सुन सकते हो, ठीक। ये किसके वजह से, क्योंकि इसका स्पीड ही होता है स्पीड ऑफ लाइट। तो रिसीवर क्या करता है, रिकॉग्नाइजेबल सिग्नल में इसको कन्वर्ट करने की कोशिश करता है, ठीक। नॉइज, नॉइज क्या है बेटा, तो ये अनवांटेड सिग्नल होते हैं, और ये हम पूरी की पूरी तरह से एलिमिनेट नहीं कर सकते। नॉइज का मतलब क्या, random unwanted signal is called as a noise. Noise attenuation, अब देखना ये एक डेफिनेशन है। एटेन्यूएशन मतलब जैसे हमने बोला था, जब वेव सिग्नल लेके आगे बढ़ती है ना बेटा, जब वेव सिग्नल लेके आगे बढ़ती है तो वो एनर्जी लॉस करने लगती है, और इसी लॉस ऑफ एनर्जी को कहा जाता है attenuation. Okay, that is loss of strength of signal while propagating through the channel is known as the attenuation. अब आगे यूज किया जाता है एम्प्लीफिकेशन। अब ये जो स्ट्रेंथ मेरा कम हुआ है ना, इस स्ट्रेंथ को बढ़ाने की जिम्मेदारी होती है बेटा एम्पलीफायर के पास। एम्पलीफायर क्या करता है, इस सिग्नल की स्ट्रेंथ फिर से बढ़ाने की कोशिश करता है। Amplification is the process of raising the strength of a signal using the electronic circuit called as amplifier, जो अगले साल हम सीखने वाले हैं सेमीकंडक्टर डिवाइसेस में। ठीक है, उसके बाद बैंडविड्थ। अब ये चीज तो हमें बताने की जरूरत है नहीं, आप लोगों को पता है कि बैंडविड्थ ज्यादा होनी चाहिए, स्पीड ज्यादा होता है। ओके, आप लोग इंटरनेट के जमाने के लोग हैं, आप लोगों ने देखा है अच्छी तरह से। ये क्या होता है, द रेंज. बैंडविड्थ मतलब क्या बेटा, the range of the frequencies over which it operates efficiently. अगर मैं बोलूं 5 एमबीपीएस की स्पीड है तो बेटा वो क्या है, उसकी बैंडविड्थ है। अगर मैं बोलूं यहाँ पे 50 एमबीपीएस का प्लान है मेरे पास, तो compare to the 5 Mbps and 50 Mbps, 50 Mbps के पास सिग्नल का स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा अच्छा होता है, स्पीड भी बहुत अच्छा होता है, जिसके वजह से आप डाउनलोड कर सकते हो बहुत जल्दी या फिर लाइव स्ट्रीम भी कर सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट है। बैंडविड्थ मतलब क्या, तो किसी भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट की वो रेंज होती है। ठीक, नेक्स्ट अब देखना मॉड्यूलेशन एंड डीमॉड्यूलेशन। अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होती है मॉड्यूलेशन डीमॉड्यूलेशन, मतलब ये चेंज करना, सिग्नल को चेंज करने का एक तरीका होता है। अब देखना communication system में मेरे पास जो सिग्नल होते हैं ना, वो लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल होते हैं। मतलब मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ फोन पे, ये मैक्सिमम कितना, कितने को सुनाई देगा, 10 मीटर तक या फिर 20 मीटर तक। अगर मैं जोर जोर से चिल्ला रहा हूँ तो शायद चलो 100 मीटर तक। लेकिन मेरा दोस्त बेटा दूसरे गांव में है जो कि 300-400 किलोमीटर है, उसको वो कैसे सुनाई देगा? तो इसका मतलब ये है जो communication system में सिग्नल का स्ट्रेंथ होता है वो स्ट्रेंथ बहुत ही कम होता है, जिसको हम लॉन्ग डिस्टेंस पे ट्रांसमिट नहीं कर सकते। ठीक है, अगर मुझे उस सिग्नल की स्ट्रेंथ बढ़ानी है तो एक प्रोसेस यूज की जाती है, उस प्रोसेस को कहा जाता है बेटा modulation. Okay, in order to transmit the signal to large distance, इसको हम क्या करते हैं, इस लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल को हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल के ऊपर सुपर इंपोज कर देते हैं। मतलब जो मैं यहाँ पे फोन पे बात कर रहा हूं बेटा, ये बात उस तक पहुंच रही है क्यों? क्योंकि मेरा जो सिग्नल है या फिर ये जो इंफॉर्मेशन सोर्स है, अब ये हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल के साथ सुपर इंपोज हुआ है। अब वो हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल इसको आगे लेके चला जाएगा, वो हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल इसको आगे लेके चला जाएगा, और यही प्रोसेस को कहा जाता है मॉड्यूलेशन। अब डीमॉड्यूलेशन का मतलब क्या, जो अब हमने ये जो किया है इसको सुपर इंपोज कर दिया बेटा हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल के साथ। अब मुझे वापस मेरा ओरिजिनल वाला सिग्नल चाहिए, तो मतलब क्या है, regaining the signal from the modulated wave is called as a demodulation. What is demodulation? Original signal को रिट्राइव करने की जो प्रोसेस होती है उसे कहा जाता है बेटा डीमॉड्यूलेशन। अब मॉड्यूलेशन के दो तीन तरीके हैं बेटा, FM, AM, amplitude modulation, frequency modulation और तीसरा तरीका होता है मेरे पास फेज मॉड्यूलेशन। ठीक है, मॉड्यूलेशन के तीन तरीके हैं। एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन, जहां पे हम एम्पलीट्यूड को हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल पे भेजेंगे, ठीक। फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, अब फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन में क्या, चलो हम उसे एक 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 समझने की कोशिश करते हैं। Amplitude, frequency and phase modulation. ठीक, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में क्या होता है बेटा, आ, सिंपल है, लार्ज रेंज है, सस्ता वाला भी है। ठीक, अब एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन का अगर देखा जाए ना आ, तो इसका हमें ज्यादा डिटेलिंग है नहीं एक्चुअल में। आ, चलो हम उसकी डिटेल में नहीं जाते, सिर्फ इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं। ठीक, तो एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन, मॉड्यूलेशन में क्या करते हैं, एम्पलीट्यूड का इस्तेमाल करते हैं। सिंपल वाली चीज है, मतलब जो ये वेव है बेटा अपना, ये वेव है, इसका ये एम्पलीट्यूड है ना, इसको हम तोड़ते बेटा कुछ इस तरह से, इसको मॉड्यूलेट करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो ये सबसे सस्ता वाला है। डिसएडवांटेज क्या है, ज्यादा इफिशिएंट है नहीं, ठीक, आ, क्योंकि यहाँ पे पावर यूजेस बहुत ज्यादा करना पड़ता है। Again it is prone to noise, मतलब यहाँ पे नॉइज जो एंटर कर रहा है ना, ये पूरे सिग्नल को खराब करने के यहाँ पे बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। Again the reproduce signal may not be exactly match with the original signal, तो ये सबसे बड़ा इसका दिक्कत है, ओरिजिनल सिग्नल के साथ रिप्रोड्यूस सिग्नल मेरा यहाँ पे मैच नहीं हो सकता। So this is regarding the amplitude modulation. अब फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन में देखा जाए तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स तरीका है। ठीक है, यहाँ पे हम फ्रीक्वेंसी को मॉड्यूलेट करते हैं। देखो बेटा, टू बी ऑनेस्ट, ये सारी चीजें समझने के लिए आप लोगों को कम से कम इंजीनियरिंग के दो साल कंप्लीट करने हैं। थर्ड ईयर में सेकंड सेमेस्टर में ये सारी चीजें आप लोगों को सिखाई जाती है, क्योंकि जो ढाई साल आप वहां पे सीखोगे उन सारे कॉन्सेप्ट का यूज यहाँ पे किया जाता है। फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन। यहाँ पे अब मुझे सिलेबस का अगर मैं यहाँ पे बात करूँ ना, तो मुझे बहुत ही कन्फाइंड पार्ट समझना है। कन्फाइंड पार्ट मतलब एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस, ठीक है, इतना ही मुझे समझना है। तो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन कॉम्प्लेक्स तरीका है, it is more difficult to implement. Advantage क्या है बेटा, ओरिजिनल सिग्नल जो होता है, जो हम बाद में रिसीव करने की कोशिश करेंगे, ट्रांसमिट करने के बाद ओरिजिनल सिग्नल जो मुझे चाहिए वो एग्जैक्टली यहाँ पे मैच हो सकता है इस केस में, लेकिन एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में नहीं होता। ठीक, हाई क्वालिटी ब्रॉडकास्टिंग के लिए इसको यूज किया जाता है। हाई क्वालिटी ब्रॉडकास्टिंग मतलब अभी जो हम फोन पे यूज कर रहे हैं ना, तो मोस्टली ये उसी के साथ रिलेटेड है।
और लास्ट में है बेटा फेज मॉड्यूलेशन, जहां पे एंगल का हम यूज करते हैं, ठीक। आ, तो इसका यूज क्यों किया, कहाँ पे किया जाता है? To determine the velocity of moving target which can not be done using the frequency modulation. तो मोस्टली कोई मिसाइल विसाइल आ रहा है तो उसको डिटेक्ट करने के लिए ये तरीका यूज किया जाता है, फेज मॉड्यूलेशन। तो देखो बेटा, ये है अपना communication system का सिर्फ इंट्रोडक्टरी पार्ट, कुछ बेसिक बेसिक चीजें हैं। ब्लॉक डायग्राम मुझे पता होना चाहिए, तो आप लोग ये ब्लॉक डायग्राम खुद से भी लिख सकते हो। डेफिनेशंस हमने यहाँ पे आ, समझने की कोशिश की है, मॉड्यूलेशन के तरीके, टाइप्स को समझने, टाइप्स के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हमने टाइप्स यहाँ पे डिटेल में बिल्कुल भी नहीं सीखे, ठीक। तो ये है अपना electromagnetic waves का communication system. तो आज हमने क्या देखा बेटा, आ, तो electromagnetic wave propagation, EM wave propagation, इसके तीन टाइप देखे और हमने communication system का ब्लॉक डायग्राम देखा। इतना ही चीज हमने आज की सेशन में समझने की कोशिश की है। इजी वाला सेशन है बेटा, ये आप लोगों को चैप्टर फाइनल एग्जाम में मार्क्स देके जाएगा, इसको बहुत अच्छी तरह से कर लेना, communication system, ठीक। तो ये सारी चीजें आज के हमने इस सेशन में कवर कर ली है। आप लोगों को सारी थ्योरी रिवाइज करनी है फिर से, थ्योरेटिकल चैप्टर है तो आप लोग क्या करोगे बेटा, थ्योरी रिवाइज कर लो अच्छी तरह से, that's it, इससे अपना काम हो जाएगा। Hence we have completed the communication system, ये वाला पार्ट, और हमने electromagnetic waves और communication system को यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है। So thank you very much, फिर मिलेंगे अगले लेक्चर में अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए बेटा धन्यवाद। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।